अभी हम धान के खेत में हैं। देखने में आपको आसपास का सभी धान जो है एक समान लग रहा होगा, लेकिन दरअसल अभी जिस खेत में हम हैं यहाँ का ये धान बहुत खास है। खास इसलिए क्योंकि इसे पकाने के लिए गर्म पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमें लगा, जब इसके बारे में मुझे जानकारी मिली तो हमें लगा कि इसके बारे में आप लोगों को भी बताना चाहिए। आप लोगों में से कई लोग इसके बारे में पहले भी सुन चुके होंगे और विस्तार से इसके बारे में हम बात करने के लिए इस खेत के आ, मालिक के पास है, किसान के पास है। इनसे हम बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर ये धान की खेती होती कैसे है, क्या खास है इस धान में और कैसे ये धान जो है ठंडे पानी में भी सींच जाता है, खाने योग्य हो जाता है। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले अपना परिचय दे दूं। नमस्कार, मेरा नाम राकेश है और आप PrayasNews के इस वीडियो को हमारे YouTube चैनल या Facebook पेज पे देख रहे होंगे। हमारे साथ अभी हैं, अपना नाम बताइए।
उज्जवल कुमार।
उज्जवल कुमार जी, आ, इस चावल में खास है, जैसा कि हमने इंट्रो में भी बताया कि ठंडे पानी में भी इस चावल को जो है पका के खाया जा सकता है। तो कैसे कैसे क्या है खास, मतलब कैसे पकाया जाता है?
जी जी। इसको पकाने के लिए जैसे चना वगैरह हम लोग पानी ठंडा पानी में डालते हैं वही उसी तरह डाल देना है।
हम्म हम्म
एक पैंतालीस से एक घंटा में पक के तैयार हो जाएगा।
पैंतालीस मिनट से एक घंटे के बीच में मतलब पक के तैयार हो जाता है।
पक पक के तैयार हो जाएगा।
आपने देखा है पका के?
हाँ, पका के देखें।
अच्छा, फिलहाल जो है आपने इस चावल की खेती की है, तो पटना ज़िले में आप पहले ऐसे किसान हैं जिन्होंने ऐसे चावल की खेती की है। कहाँ से जानकारी मिला आपको और कैसे आपको लगा कि इस चावल की खेती करनी चाहिए?
हमको इसका जानकारी आवाज़ एक पहल संस्था है, उसका संचालक लवकुश जी हैं, वही दिए थे।
हम्म हम्म हम्म
उसका इसका बीज भी वही दिए हैं और वही ये कहे कि इतना थोड़ा सा लगा के देखिए अच्छा है।
हम्म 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 कितना दिन हुआ है अभी लगाए हुए इस चावल को?
बोले कि ठीक है। इसको रोपाई किए हुए लगभग
इधर आ जाइए और जो है चाहेंगे निप्पू भैया से कि अंदर आ जाए इधर खेत में, और खेत में दिखाते दिखाते हम लोग भी बात भी करेंगे। कितना दिन?
इसको रोपाई किए हुए हमको एक महीना लमसम अब होने जा रहा है।
एक महीना हो चुका है।
हाँ,
बगल का धान जो साधारण धान होता है वो है, और ये आपका जो है ठंडे पानी में सींचने वाला धान है।
बस।
हम चाहेंगे निपू भैया से कि एक बार जो है खेत को दिखा दे और बगल के चावल को भी दिखा दे।
जी।
जहाँ तक अगर विकसित होने का बात किया जाए तो साधारण धान की तरह भी ये ये भी दिख रहा है और इस बढ़ने का जो है स्पीड भी समान ही है।
जी। नहीं, बढ़ेगा लमसम चार से पाँच फीट।
अच्छा, चार पाँच फीट ये बड़ा होगा।
हाँ।
अच्छा, कितने दिनों का ये मतलब साधारण जो चावल हम लोग बुआई करते हैं तो जितने दिनों में उसका फसल तैयार हो जाता है उस इसका भी समय वही है?
हम्म। हाँ, समय वही है।
अच्छा, और खाद वगैरह की अगर बात की जाए तो कैसे क्या?
खाद नहीं इसमें खोजता है।
खाद नहीं चाहिए।
नहीं, खाद देने से ये गिर जाएगा।
अच्छा अच्छा, इस चावल के बारे में और भी आप बता सकते हैं क्या सबसे पहले कहाँ पे इसकी खेती हुई और?
पहले इसका Asam में हुआ था, वहाँ से चंपारण आया, विजयगिरी जिला है वहाँ।
अच्छा। अच्छा।
उसके बाद वो लवकुश लोग को मालूम चला तो उनसे भेंट किया, उनसे फिर मिलने के बाद यहाँ पे लोग बीज लाया, फिर हमको बोला तो हम भी लाए।
हम्म हम्म अच्छा, तो फिलहाल जो है एक डेढ़ महीने का ये फसल है और इसको तैयार किया जाएगा और हमारे बिहार के लिए जो है एक नया चीज़ है। और हम अभी आपको दिखाएंगे जो फसल तैयार हो चुका है वो चावल भी हम लोग अभी यहाँ पे ला के रखे हुए हैं, वो भी दिखाएंगे।
इसके बारे में बताया जाता है कि सबसे पहले Asam में ये पाया जाता था, उसके बाद वहाँ वहाँ शायद बंगाल से लाया गया था या फिर वहाँ से बंगाल लाया गया। बिहार में जो है चंपारण में सबसे पहले विजयगिरी नामक एक किसान ने लाया। उसके बाद ये Patna जिला का पहला जो है आ, किसान उज्जवल जी हैं, इन्होंने जो है इस चावल की खेती की है। और हम चाहेंगे कि विजय जी, उज्जवल जी एक बार इसको जो है निकाल के दिखाएं। मैं आगे आ जाता हूँ, है ना। तो ये चावल जो है, ये चावल रहा और कैमरा में इसको नज़दीक से दिखा दें, ये चावल है और इसे ठंडे पानी में जो है आप खाने योग्य ये बन जाएगा। आ, मतलब भात जो तैयार होता है, जो जिसके लिए गैस की ज़रूरत पड़ती है, ईंधन की ज़रूरत पड़ती है, इस चावल में आपको किसी तरह की ईंधन की ज़रूरत नहीं है। ठंडे पानी में रख दीजिए, 45 से 60 मिनट के अंदर में ये चावल जो है पक के खाने योग्य बन जाएगा। कहा जाता है कि इस चावल का उपयोग पहले सैनिक लोग किया करते थे, जब युद्ध के दौरान जो है कई कई महीनों तक उन्हें जो है खाना बनाने का समय नहीं मिलता था, ऐसे में वो लोग इस चावल का प्रयोग करते थे और इसी चावल को खा के ज़िंदा रहते थे। अभी जब हम लोग इस वीडियो को शुरू करने से पहले यहाँ पे बातचीत कर रहे थे तो निपू भैया ने जो है इस चावल को पानी में डाल के देखा और मात्र 10 से 20 मिनट के अंदर में ही ये चावल थोड़ा सा जो है मुलायम हो गया था, यानी जैसे भात सींचते समय होता है उस तरह का हो गया था, चिकना हो गया था। तो फिलहाल जो है इस चावल के बारे में बात करने के लिए हम लोग आए हैं। और जो है कैसा अनुभव आपका है, ये साधारण जो आप खेती करते हैं उससे इस चावल की खेती में क्या कैसा अनुभव है?
बस साधारण जैसे हम लोग ये और सब धान का करते हैं उसी तरह इसका भी है।
अच्छा, बुआई कैसे किए थे?
हाँ।
जैसे ये जो फसल दिख रहा है तो कितना चावल जो है, कितना आपका पौधा जो था उस उसकी रोपाई किए थे आप?
हाँ। हमको एक किलो धान मिला था, उसमें कुछ बीज डालते समय बारिश ज़्यादा हुआ तो उससे गल गया था, उसके लिए हमको थोड़ा एथी कम पड़ा, तो हम लोग उसी में इसका रोपाई किए, एक एक पौधा लगाए थे।
अच्छा। हम्म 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 अच्छा। हम्म हम्म।
अभी देख लीजिए कितना हो चुका है।
तो देखिए अभी जो है हम खेत में अंदर जाके आपको दिखाते हैं, एक एक पौधा इन्होंने लगाया था। और निपू भैया से हम चाहेंगे कैमरा थोड़ा नज़दीक लेके आए। आप देख सकते हैं कि एक पूरा जो है समूह गुच्छा टाइप का बन गया है और एक पौधा काफ़ी जो है विकसित हुआ। साधारण पौधे से ज़्यादा विकसित होता है क्या?
हाँ, विकसित है।
अच्छा, विकसित है। और अगर आपके अनुभव के आधार पे हम बात करना चाहें कि दूसरे धान से किस तरह से ये अलग है?
इसका तो अभी देख ही रहे हैं, ये सब धान नॉर्मल कम अभी उपज है, इसका उपज भी ज़्यादा है।
हम्म हम्म। अच्छा, इसका उपज ज़्यादा है।
हाँ, अभी देखिए हम भी पहले बार कर रहे हैं, अभी जैसे जैसे इसका टाइम एथी होगा उस टाइप पर देखना है, और इसका जब दिक्कत होगा तो हम लोग लवकुश जी से संपर्क करेंगे।
हम्म हम्म। तो चलिए फ़िलहाल जो है इस चावल के बारे में हम जानने आए थे और मुझे लगा कि इस चावल के बारे में आप लोगों को भी बताना चाहिए।
इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। पटना से सटे सिमरा गांव में इस चावल की खेती हो रही है। पटना जिला का पहला जो ये किसान उज्जवल जी हैं जिन्होंने इस चावल की खेती का जो है शुभारंभ किया है, आरंभ किया है। और देखने में ये साधारण चावल की तरह ही दिख रहा है। विकास इसका अन्य चावल, साधारण जो चावल होता है उससे ज़्यादा हो रहा है। इसके बारे में मैंने आपको बताया कि प्राचीन काल में जो है सैनिक लोग इस्तेमाल करते थे इस चावल का। फिलहाल जो है बंगाल सरकार भी इस चावल की जो है उत्पादन में बढ़ोतरी जो है कर रही है, किसानों को जो है प्रोत्साहित कर रही है इसके ज़्यादा उपज के लिए। बिहार में एक दो किसान ही हैं जो इस चावल की खेती कर रहे हैं। फिलहाल जो है अगर ये सफल होते हैं किसान उज्जवल जी, तो आगे चल के भी आप इसकी और जो है अधिक मात्रा में खेती करेंगे।
जी।
तो आगे चल के इस, इसकी और अधिक मात्रा में खेती की जाएगी। फिलहाल अभी आप लोगों से इजाज़त चाहेंगे। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सबको बहुत, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप भी देखना चाहते हैं तो आके अन्य किसान भी यहाँ पे देख सकते हैं इस फसल को आ, अगले वर्ष जो है इसके, इसकी खेती करने के लिए।
जी।
तो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर कर दें।